हेलो दोस्तों, मैं राजा स्वागत करता हूं आपका आरसी क्लासेस में। दोस्तों आज की क्लास में हम सॉल्व करेंगे pariksha vani test series और इसका भाग 11 होगा। तो प्लीज़ आपने वीडियो के अंत तक बने रहना है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। और दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं ताकि आपको हमारा वीडियो टाइम पर प्राप्त हो सके। और अगर आपको हमारे क्लासेस और हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें। इसमें आपको उत्तराखंड सामान्य ज्ञान और साथ साथ में उत्तराखंड टेस्ट सीरीज फ्री में प्रोवाइड की जा रही है। तो आइए आज की क्लास शुरू करते हैं।
दोस्तों आज की क्लास का हमारा पहला क्वेश्चन है, सही कथन का चयन कीजिए। पहला ऑप्शन शैतान सिंह परमवीर चक्र, दूसरा आपका भवानी दत्त जोशी अशोक चक्र, तीसरा आपका कालू मेहरा स्वतंत्रता सेनानी, चौथा आपका उपयुक्त सभी युग्म सही है। इसमें आपको देखिए पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा, आपने बताना कि कौन सा कथन इनमें सही है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका देखिए उपयुक्त सभी युग्म सही है। शैतान सिंह को परमवीर चक्र मिला है, भवानी दत्त जोशी को अशोक चक्र मिला है और कालू मेहरा हमारे स्वतंत्रता सेनानी थे। इनके बारे में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी जान लेते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कालू मेहरा, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। तो उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी का नाम क्या है आपका? कालू मेहरा। इनका जन्म 1831 में, ठीक है, वर्तमान चंपावत जिले के लोहाघाट के पास स्थित विशुड़ नामक गांव में हुआ था। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लोहाघाट के पास स्थित विशुड़ गांव में, कब? 1831 में। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के दौरान इन्होंने देखिए कुमाऊं क्षेत्र में एक गुप्त संगठन क्रांतिवीर, ये पॉइंट भी पूछा जा चुका है, गुप्त संगठन क्रांतिवीर बनाकर अंग्रेजों के खिलाफ क्या करा था, आंदोलन चलाया था और इनकी मृत्यु आपका 1906 में हुई थी। इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आज तक बने हैं। नेक्स्ट देखिए आपका भवानी दत्त जोशी, इनका जन्म 15 जुलाई उन्नीस सौ बावन को चपड़ेत चमोली में हुआ था और मृत्यु देखिए 6 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी जा चुका है और पूछा जा सकता है भविष्य में अगेन। ठीक है, ये हमारे हैं अशोक चक्र प्राप्त भवानी दत्त जोशी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें उत्तराखंड से प्रथम बार किसने द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त किया था? पहला ऑप्शन आपका हरि सिंह थापा, दूसरा आपका उन्मुक्त चंद, तीसरा आपका मनीष पांडे, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका हरि सिंह थापा जी। ठीक है, उत्तराखंड से प्रथम बार द्रोणाचार्य अवार्ड किसको मिला था? हरि सिंह थापा जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें उत्तराखंड से प्रथम बार खेल रत्न पुरस्कार किसने प्राप्त किया है? पहला ऑप्शन आपका मीर रंजन नेगी, दूसरा आपका जसपाल राणा, तीसरा आपका अभिनव सिंधु, ठीक है, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका जसपाल राणा। ठीक है, उत्तराखंड से प्रथम बार खेल रत्न अवार्ड किसको मिला है? जसपाल राणा जी को। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें भारत की पहली रामायण वाटिका निर्मित की गई है। पहला ऑप्शन आपका देहरादून, दूसरा आपका हल्द्वानी, तीसरा आपका टिहरी गढ़वाल, चौथा आपका पिथौरागढ़। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा।
तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका देखिए हल्द्वानी। भारत की पहली रामायण वाटिका कहाँ निर्मित की गई है? हल्द्वानी में। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी जान लेते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। हल्द्वानी में निर्मित रामायण वाटिका में रामायण में वर्णित उत्तराखंड की संजीवनी बूटी सहित श्रीलंका में पाए जाने वाले नागकेश्वर वनस्पतियों को संरक्षित किया गया है। ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट अब देखिए हल्द्वानी के बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। हल्द्वानी आपका गोला नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, हल्द्वानी में हल्दू पेड़ों की अधिकता के कारण इस जगह का नाम क्या पड़ा आपका? हल्द्वानी पड़ा। और देखिए जो आधुनिक हल्द्वानी है इसका निर्माण किसने करा? विलियम ट्रेल ने। कब करा? अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आधुनिक हल्द्वानी का निर्माण किसने करा? विलियम ट्रेल। और कब करा? अठारह सौ तैंतालीस। ठीक है, और हल्द्वानी के पास ही आपका नाहन श्रृंखलाएं भी स्थित हैं। ठीक है, नाहन या नाहन पर्वत श्रृंखलाएं आपके हल्द्वानी के पास स्थित है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। और हल्द्वानी में नहरें, हल्द्वानी में नहरें बनाने का काम किसने करा? रेमजे ने। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भी आपका कमिश्नर था रेमजे, क्वेश्चन भी लास्ट टाइम पूछा गया था। ठीक है, राज्य में प्रथम दुग्ध संघ उन्नीस सौ उनपचास से आपका हल्द्वानी में ही स्थित है। और स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट भी आपका हल्द्वानी में प्रस्तावित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉरेस्ट ट्रेनिंग स्कूल भी आपका हल्द्वानी नैनीताल में ही स्थित है। ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं। जैसे देखिए आपका रानी बाग, ठीक है, यहाँ क्या आपका हिंदुस्तान मशीन टूल्स, ठीक है, लिमिटेड आपका कहाँ है? रानी बाग हल्द्वानी में ही है। और हल्द्वानी में राज्य का दूसरा चिड़ियाघर भी बनाया जा रहा है। ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं। और इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम भी आपका हल्द्वानी में स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें चकराता में सैनिक छावनी की स्थापना कब हुई? पहला ऑप्शन अठारह सौ सत्तावन, दूसरा आपका अठारह सौ बासठ, तीसरा आपका अठारह सौ छियासठ, चौथा आपका अठारह सौ सत्तर। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका अठारह सौ छियासठ। चकराता में सैनिक छावनी कब बनी? अठारह सौ छियासठ में। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट है, उनको भी हम जान लेते हैं। देखिए राज्य में कुल नौ छावनी है, ठीक है, उसमें से एक मैं आपको बता रहा हूँ विस्तार पूर्वक, चकराता छावनी, इसका मैं टॉपिक अलग लाऊंगा शॉर्ट वीडियो, तो चैनल के साथ आपने बने रहना है। चकराता छावनी देखिए देहरादून के जौनसर बावर के चकराता एवं केलना पहाड़ियों पर स्थित चकरा छावनी, ठीक है, चकराता छावनी आपका अठारह सौ छियासठ में बनना स्टार्ट हुई और अठारह सौ उनहत्तर से यहाँ सैनिक रहने लगे, ठीक है। लेकिन कैंटोनमेंट मजिस्ट्रेट का कार्यालय यहाँ अठारह सौ तिहत्तर में स्थापित हुआ था। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें आपका जैव प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? पहला ऑप्शन आपका देहरादून, दूसरा आपका पंतनगर, तीसरा आपका नैनीताल, चौथा आपका रुड़की। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका पंतनगर। देखिए जैव प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है आपका पंतनगर, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है तो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें एक किलोग्राम में कितना मुट्ठी होता है? पहला ऑप्शन आपका सोलह मुट्ठी, दूसरा आपका बीस मुट्ठी, तीसरा आपका बत्तीस मुट्ठी, चौथा आपका आठ मुट्ठी। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका सोलह मुट्ठी। देखिए एक केजी में बराबर सोलह मुट्ठी, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों इंपॉर्टेंट है, राज्य में ई डिस्ट्रिक्ट योजना कब स्टार्ट की गई? पहला ऑप्शन आपका दो हज़ार एक, दूसरा आपका दो हज़ार पाँच, तीसरा आपका दो हज़ार नौ, चौथा आपका दो हज़ार दस। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा।
तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका 2009। देखिए राज्य में ई डिस्ट्रिक्ट योजना स्टार्ट कब हुई? 2009 में। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट है जो हमें जाननी चाहिए। राज्य में ई डिस्ट्रिक्ट योजना 2009 में पौड़ी जिले में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में स्टार्ट की गई थी। ठीक है, आपने जिला भी याद करना है, पौड़ी जिला। इस योजना का उद्देश्य विभिन्न प्रकार की सरकारी सेवाओं को सूचना प्रौद्योगिकी के माध्यम से लोगों तक पहुंचाना है। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, भविष्य में पूछे जाने की पूरी संभावना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें उत्तराखंड की पहली महिला सत्याग्रही कौन थी? पहला ऑप्शन भागीरथी देवी, दूसरा आपका नंदा देवी, तीसरा आपका कुसुम देवी, चौथा आपका अंगारे देवी। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका भागीरथी देवी। उत्तराखंड की पहली महिला सत्याग्रही कौन थी आपका? भागीरथी देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें दोस्तों, उत्तराखंड का पहला पुरुष सत्याग्रही कौन था? पहला ऑप्शन आपका शिव सिंह, दूसरा आपका गिरीश चंद्र, तीसरा आपका जगमोहन नेगी, चौथा आपका ठाकुर लाल सिंह। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका जगमोहन नेगी। ठीक है, उत्तराखंड का पहला पुरुष सत्याग्रही कौन था आपका? जगमोहन नेगी। और देखिए ब्रिटिश कुमाऊं में व्यक्तिगत सत्याग्रह के नायक कौन थे आपके? प्रताप सिंह नेगी। क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि ब्रिटिश कुमाऊं में व्यक्तिगत सत्याग्रह के नायक कौन थे? तो प्रताप सिंह नेगी जी। और गांधी जी ने देखिए उत्तराखंड में चल रहे व्यक्तिगत सत्याग्रह पर प्रतिबंध लगाया था, किसके कारण? डोला पाल की कुप्रथा के कारण। ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों इसमें, किस मंदिर को स्कंद पुराण में मुनेखरी पीठ कहा गया है? पहला ऑप्शन आपका तुंगनाथ, दूसरा आपका रघुनाथ मंदिर, तीसरा आपका बैजनाथ मंदिर, चौथा आपका कुलसारी का सूर्य मंदिर। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका रघुनाथ मंदिर। देखिए रघुनाथ मंदिर को स्कंद पुराण में मुनेखरी पीठ कहा गया है। और रघुनाथ मंदिर आपका देवप्रयाग टिहरी में स्थित है। देवप्रयाग आपका भागीरथी, जिसको हम क्या कहते हैं, सास भी कहते हैं, और अलकनंदा बहू के संगम पर स्थित है। ठीक है, कहा जाता है कि देवप्रयाग में ही भगवान विष्णु ने राजा बलि से तीन पग धरती दान में मांगी थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जाता है। यहाँ पर दो कुंड है जिन्हें हम क्या कहते हैं, ब्रह्मकुंड या ब्रह्मा कुंड। ठीक है, भागीरथी की ओर वो वशिष्ठ कुंड अलकनंदा की ओर। ठीक है, कहते हैं यहाँ आप डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है ब्रह्मकुंड और वशिष्ठ कुंड का है तो देवप्रयाग में। और देखिए पंच प्रयागों में सर्वाधिक धार्मिक महत्व है इस स्थान का, और इस क्षेत्र में कौवे नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, पंच प्रयागों में एक है, लेकिन इस क्षेत्र में कौवे नहीं पाए जाते हैं। भगवान राम ने रावण के वध के पश्चात इस क्षेत्र की यात्रा की थी और इसका साक्ष्य हमें कहाँ मिलता है? रघुनाथ या राम मंदिर जो वर्तमान में है उससे मिलता है। और नेक्स्ट पॉइंट देखिए, ये मंदिर की शैली क्या है? द्रविड़ शैली है। और स्थापना या प्रतिस्थापना किसने करी थी? तो आदिगुरु शंकराचार्य ने। और मंदिर के प्रवेश द्वार पर माधव सिंह भंडारी की पुत्रवधु मथुरा वैराणी द्वारा गढ़वाल राजवंश के अधिपति पृथ्वी शाह के शासनकाल का एक लेख भी अंकित है। ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तो आपने इनको एक एक करके नोट करना है। देवप्रयाग का प्राचीन नाम सुदर्शन क्षेत्र, ठीक है, और इंद्रप्रयाग भी है, मैंने आपको बहुत बार ये बता रखा है। और देखिए कहा जाता है कि सतयुग में देव शर्मा नामक ऋषि ने इस स्थल पर तप किया था, जिस कारण, ठीक है, इस स्थान का नाम क्या पड़ा था आपका? देवप्रयाग पड़ा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका इसमें, उत्तराखंड कुमाऊं की प्रथम कृत्रिम झील किस नदी पर बनी है? पहला ऑप्शन सरयू नदी, दूसरा आपका यमुना नदी, तीसरा आपका गोला नदी, चौथा आपका गोमती नदी। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका गोमती नदी। देखिए उत्तराखंड कुमाऊं की प्रथम कृत्रिम झील किस नदी में बनी है? आपका गोमती नदी में। गोमती नदी देखिए बागेश्वर जनपद की प्रमुख नदी है। इसका उद्गम भदकोट के समीप वेणु पर्वत से होता है। ठीक है, वेणु पर्वत भदकोट के पास। ठीक है, और बागेश्वर में यह नदी आपका सरयू में मिल जाती है। ठीक है, तो बागेश्वर की नदी के तट पर स्थित है सरयू और गोमती। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कत्यूर घाटी और गरुड़ घाटी में बहती है आपका गोमती नदी। इसमें देखिए बैजनाथ बैराज का भी निर्माण किया गया है और बैजनाथ में यह आपका गरुड़ गंगा में मिल जाती है। तो बैजनाथ में किस में मिलती है? गरुड़ गंगा में। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी जान लेते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। देखिए उत्तराखंड कुमाऊं की प्रथम कृत्रिम झील बैजनाथ झील गोमती नदी पर बागेश्वर जनपद में बनी है। ठीक है, बैजनाथ झील गोमती नदी बागेश्वर जनपद। ठीक है, जनवरी 2016 में ये बनी थी। ऐसे आपका देखिए बैजनाथ, बैजनाथ आपका गोमती और गरुड़ गंगा के संगम पर स्थित है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बैजनाथ किन नदियों के संगम पर स्थित है, तो गोमती और गरुड़ गंगा के संगम पर स्थित है। बैजनाथ को पूर्व में क्या माना जाता था? कार्तिकेयपुर माना जाता था। बैजनाथ बराबर कार्तिकेयपुर। ठीक है, और बैजनाथ में देखिए कत्यूरी शासकों ने 1150 ईस्वी के आसपास क्या करा था? मंदिरों का एक समूह भी बनाया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। ऐसे आपके देखिए अन्य इंपॉर्टेंट नदी है आपका सरयू नदी। इसका उद्गम सरमूल से होता है और ये पंचेश्वर तक बहती है और वहाँ पे ये काली नदी में मिल जाती है। ठीक है, तो पंचेश्वर में किन नदियों का संगम होता है पूछा जा सकता है, सरयू और काली नदी का। ठीक है, और ऐसे देखिए रामेश्वरम में यह आपका पूर्वी रामगंगा से संगम बनाती है। तो रामेश्वरम घाट में किस नदी से संगम बनाती है आपकी सरयू नदी? रामगंगा। ठीक है, वो भी पूर्वी रामगंगा। रामचरितमानस में इसे मानस नंदिनी कहा गया है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सरयू नदी को रामचरितमानस में कौन सी नदी कहा गया है? तो मानस नंदिनी कहा गया है। और मिलिंद पनोह में सरयू को सरबू कहा गया है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछ ले जाते हैं उत्तराखंड की परीक्षाओं में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें दोस्तों, अद्वैत आश्रम कहाँ स्थित है? पहला ऑप्शन चंपावत, दूसरा आपका चमोली, तीसरा आपका टिहरी, चौथा आपका देहरादून। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका चंपावत। देखिए अद्वैत आश्रम कहाँ स्थित है? चंपावत में स्थित है, जिसको हम क्या कहते हैं? मायावती आश्रम भी कहते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मायावती आश्रम का प्राचीन नाम तो अद्वैत आश्रम। इसका निर्माण 19 मार्च 1899 को विवेकानंद जी के शिष्य स्वामी स्वरूपानंद ने, ठीक है, करा था। और उनकी हेल्प किसने करी थी? उनके अंग्रेज शिष्य शेवियर एवं उनकी पत्नी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है।
और देखिए 3 जनवरी 1901 में यहाँ स्वामी विवेकानंद भी आए थे, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और यहीं से स्वामी जी ने प्रबुद्ध भारत पत्र भी प्रकाशित किया था। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रबुद्ध भारत, ठीक है, प्रबुद्ध भारत पत्र कहाँ से प्रकाशित हुआ? मायावती आश्रम या अद्वैत आश्रम, जो आपका चंपावत में पड़ता है। चंपावत जिला कब बना? 15 सितंबर उन्नीस सौ सतानवे, ठीक है। चंपावत की स्थापना किसने करी? सोमचंद ने। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चंपावत को देखिए स्वप्निल नगर भी कहते हैं, प्राचीन नाम कुमु है। चंपावत आपका गढ़ की गाड़ और चंपावती नदी के संगम पर स्थित है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चंपावत आपका गढ़ की गाड़ और चंपावती नदी के संगम पर स्थित है, प्राचीन नाम आपका कुमू, ठीक है। संस्थापक कौन माना जाता है? राजा सोमचंद। क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे छोटा जिला है चंपावत। एरिया कितना है इसका? सत्रह छियासठ वर्ग किलोमीटर। और देखिए चंपावत जिले का लिंगानुपात है 980। सबसे कम अनुसूचित जाति के लोग चंपावत में रहते हैं। ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है श्याम ताल, ठीक है, श्याम ताल कहाँ है? चंपावत में स्थित है। सफ़ेद रंग के कमल यहाँ खिलते हैं। और श्याम ताल के तट पर ही आपका विवेकानंद आश्रम भी स्थित है। और श्याम ताल के पास ही आपका झूला मेला लगता है, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। स्वामी ताल और सूखा ताल आपके चंपावत जिले में स्थित है। और इसे आपका देखिए झिलमिल ताल भी आपका टनकपुर में स्थित है, जो आपका चंपावत जिले में पड़ता है, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। और लास्पा दर्रा चंपावत और पिथौरागढ़ के मध्य स्थित है। शारदा नहर, देखिए ये पॉइंट पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। शारदा नहर का निर्माण 1928 में हुआ और किस नदी पे हुआ? काली नदी में, ठीक है। नरसिंह देवता का मंदिर, ये भी आपका चंपावत में पड़ता है, नरसिंह देवता का मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं। एक हथिया नौला, ठीक है, ये भी आपका चंपावत में है, जिसका निर्माण किसने करा था? जगन्नाथ मिस्त्री ने अपनी बेटी कस्तूरी की मदद से किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं। इसमें देखिए ये पॉइंट है, अद्वैत आश्रम चंपावत में स्थित है। मायावती आश्रम का प्राचीन नाम क्या था आपका? अद्वैत आश्रम। और रामकृष्ण शांति मठ, ठीक है, ये भी इसी का नाम है, तो एक क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों, इसमें दूनागिरी का युद्ध कब हुआ? पहला ऑप्शन आपका 1770, दूसरा आपका 1771, तीसरा आपका 1743, चौथा आपका 1745। इसमें आपको 5 सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका 1743, ठीक है, 1743 में दूनागिरी का युद्ध हुआ। किन के मध्य हुआ? रोहिलों और कल्याण चंद चतुर्थ और प्रतीप शाह के मध्य, ठीक है। एक तरफ थे आपके रोहिला और दूसरी तरफ थे आपके कल्याण चंद चतुर्थ और प्रदीप शाह। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, इसमें महिला मंगल दल किसने बनाया? पहला ऑप्शन कल्याण सिंह रावत, दूसरा आपका चंडी प्रसाद भट्ट, तीसरा आपका हेमवंती नंदन बहुगुणा, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। इसमें आपको 5 सेकंड का टाइम दिया जाएगा।
तो दोस्तों उसका सही आंसर आपका चंडी प्रसाद भट्ट जी। देखिए महिला मंगल दल किसने बनाया? चंडी प्रसाद भट्ट जी ने 1972 में, ठीक है। और अध्यक्ष थी आपका गौरा देवी। और ऐसे आपका देखिए दसोली ग्राम स्वराज संघ की स्थापना भी किसने करी थी? चंडी प्रसाद भट्ट जी ने 1964 में। एक्स्ट्रा पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है। देखिए चिपको आंदोलन, ठीक है, चिपको आंदोलन देखिए 1972 से शुरू वनों की अंधाधुंध एवं अवैध कटाई को रोकने के उद्देश्य से 1974, ठीक है, 1974 में चमोली जिले में गोपेश्वर नामक स्थान पर 23 वर्षीय एक विधवा महिला थी आपका गौरा देवी, ठीक है, इनके द्वारा स्टार्ट किया गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और देखिए इसमें एक नारा भी दिया गया था 1977 में, क्या है इस जंगल के उपकार, मिट्टी पानी और बियार, जिंदा रहने के आधार, ठीक है। और चिपको आंदोलन को अपने शिखर पर पहुंचाने में देखिए आपके सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट जी ने क्या करा था, महत्वपूर्ण योगदान दिया था। ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। और चमोली के चंडी प्रसाद भट्ट जी को 1982 में, 1982 में रेमन मैग्सेसे अवार्ड भी मिला है। मैंने ये पॉइंट आपको अच्छे से बताया भी है, ठीक है। मारो गोली और काट दो मेरा मायका, ये कथन था किसका? गौरा देवी का, ठीक है। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अक्सर ये पूछ ले जाते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ आज की क्लास हमारे यहीं पे समाप्त होती है। देखिए आज की क्लास में मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जो उत्तराखंड की परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको हमारी क्लास पसंद आ रही है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएँ ताकि आपको हमारा वीडियो टाइम पर प्राप्त हो सके। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद।